Pregnancy के दौरान ज़्यादातर महिलाओं को कमर दर्द की परेशानी होती है। ये परेशानी अक्सर दूसरी तिमाही से शुरू होती है। इसकी कई वजह हो सकती हैं। दरअसल प्रेग्नेंसी के दौरान बढ़ते वजन की वजह से महिला की रीढ़ की हड्डी पर भार बढ़ता है, जिससे कमर के निचले हिस्से में दर्द हो सकता है। इसके अलावा प्रेग्नेंसी के दौरान शरीर में रिलैक्सिन नामक हार्मोन बनता है, जिसकी वजह से हड्डियाँ और जोड़ शिथिल हो जाते हैं। जोड़ों के ढीले होने के कारण भी कमर दर्द की समस्या हो जाती है। वहीं प्रेग्नेंसी में शरीर का सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी बदल जाता है, जिसकी वजह से अनजाने में ही गर्भवती महिलाओं के उठने बैठने का तरीका बदलने लगता है, जो दर्द की वजह बन सकता है। साथ ही मानसिक तनाव भी कमर की मांसपेशियों में कई बार खिंचाव पैदा कर देता है, जिससे कमर में दर्द की समस्या हो सकती है। ये हैं बचाव के तरीके। लंबे समय तक बैठने से बचें। अगर आपका काम ज़्यादा देर तक बैठे रहने का है तो स्टूल पर पैर रखकर बैठें और कमर के पीछे तकिया ज़रूर लगाएं। इससे आपकी बैक को सपोर्ट मिलेगा। कैल्शियम और विटामिन डी वाली चीज़ों को पर्याप्त मात्रा में सेवन करें। दूध, दही और पनीर वगैरह लें। हरी पत्तेदार सब्जियों को अपनी डाइट प्लान में शामिल करें। रोज़ाना 10 बजे से पहले थोड़ी देर के लिए धूप में ज़रूर बैठें। अगर आपको डाइट या प्राकृतिक स्रोतों से कैल्शियम नहीं मिल पा रहा है तो डॉक्टर की सलाह पर सप्लीमेंट लें। विशेषज्ञ की सलाह से हल्के व्यायाम करें। व्यायाम आपके बढ़ते वजन को नियंत्रित करने के साथ मांसपेशियों को लचीला बनाते हैं। रोज़ाना कुछ देर टहलने की आदत डालें। आप घर के किसी सदस्य की मदद से मालिश करवाएं। मालिश से मांसपेशियों को काफ़ी आराम मिलता है और दर्द में राहत मिलती है। मालिश के बाद सिकाई करने से ज़्यादा आराम महसूस होगा।
बाईं करवट लेकर सोने की आदत डालें। सोते समय कमर के नीचे तकिए का सपोर्ट लें, इससे भी कमर दर्द में राहत मिलती है। इसके अलावा दोनों पैरों के बीच भी तकिया लगाकर सोने से आराम मिलता है। लेटने के बाद एकदम से झटके के साथ ना उठें, इससे आपकी समस्या बढ़ सकती है। बहुत देर तक खड़े रहकर करने वाले कोई काम मत कीजिए, बीच-बीच में बैठ जाइए। पैरों पर बहुत ज़्यादा वजन न पड़ने दें।